सुनाओ IDFC first bank अब देखिए अच्छे खासे Q2 के बाद हमें पाँच परसेंट की इंटरडे में गिरावट देखने को मिली है और अच्छे नंबर्स बताए गए थे। नंबर से कोई कंप्लेन नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे की पॉइंट्स तो होंगे कहीं ना कहीं जो कि आज इस स्टॉक के अंदर गिरावट की एक वजह बनी है और उनको हमें देखना है और उससे हमें यह समझना है कि क्या वैल्यूएशन पर कोई फर्क आया भी है या फिर जो वैल्यूएशन हम बात कर रहे थे कि valuation comfort zone, valuation comfort zone, क्या वो आ भी पाया नहीं, क्या उसकी वजह से और गिरावट आना बाकी है या फिर यहाँ पर IDFC first bank के शेयर को बाय कर लेना चाहिए। तो देखिए ऑलरेडी मैं आपसे कह चुका हूं कि यहाँ पर ना जो हंड्रेड रुपए है वो तो चलो चला जाएगा स्टॉक कैसे भी कर कर, वो हंड्रेड रुपए साइकोलॉजिकल लेवल आएगा, बट अगर आप देखें तो वहां पर टिक पाएगा या नहीं टिक पाएगा, मैंने पहले ही आपके सामने क्वेश्चन मार्क कर दिया था, काफ़ी कुछ बता चुका हूं पहले ही और काफ़ी कुछ यहाँ पर वार्निंग भी दे दी थी और बिल्कुल परफेक्टली यहाँ पर जो है बनता हुआ दिखाई दिया। कुछ अगर बेच लिया होगा तो आपको बेनिफिट ही दे रहा होगा, क्योंकि पॉसिबल है कि यहाँ पर जिस तरीके से नंबर आ रहे हैं, अभी आप कहाँ पर हैं, आप 2016 के जो हाईएस्ट लेवल है उस पर क्लोजिंग दी हो आज की डेट में 83.20 आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा होगा। ये जो लाइन निकल रही है ये डॉटेड लाइन, ये आप देखिए, ये आप 2016 के हाईएस्ट लेवल पर क्लोजिंग है, आप उसके ऊपर निकल गए थे, आज आप उधरी उसी लेवल पर हैं। पॉसिबल है यहां से तेजी आ जाए या फिर यहां पर एक रेंज ओपन होगी जो कि यहां पर होगी 75 से यहां पर 90 की, क्योंकि 100 तो जाना हाल फिलहाल में इन नंबर्स के ब्याह पर बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। कंफर्ट जोन की जो हम बात कर रहे थे ना कि कंफर्टेबल हो जाए आपकी वैल्यूएशन, नहीं हो पाया इस बार, इस बार नहीं हो पाया। तो इसी वजह से थोड़ा सा यहाँ पर आप देखें तो कॉन्फिडेंस जो है वो लूज कर रहा है। 100 तो बहुत दूर की बात है, 100 गया तो 26 के आसपास का पी रेशियो होगा, बहुत ही ज्यादा एक इम्पॉसिबल जैसा इस वक्त लग रहा है। एक रेंज होगी वो आपके सामने डेवलप होगी। और जगह जगह अगर आप देखोगे ना तो यहां पर ना आपको नंबर से कोई कंप्लेन करता हुआ नजर नहीं आएगा, नंबर से कंप्लेन करता हुआ नजर नहीं आएगा, क्योंकि नंबर से कंप्लेन तभी नहीं करेगा जब आप देखोगे year on year basis. Actual में आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस ही देखना है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पर ही देखना है। बट यहां पर अगर आप देखोगे तो क्वार्टर दर क्वार्टर पर जब आपकी नजर जाएगी तो यहां पर थोड़ा सा मायूसी यहां पर देखने को मिलेगी। क्वार्टर दर क्वार्टर कुछ चीजें बिगड़ी हैं जो कि यहां पर वैल्यूएशंस कंफर्ट नहीं ला पाई। इसके साथ साथ अगर आप देखें तो यहां पर प्राइस जो है वो इंजॉय करता हुआ नहीं दिखा है, ये एक इंपॉर्टेंट बात है। क्वार्टर दर क्वार्टर यहां पर चीजें दिक्कत यहां पर जो है ना वो थोड़ा सा यहां पर फीका पना है और तेजी हो गई थी स्टॉक के अंदर पहले ही, तो वो यहाँ पर ना सब कुछ एक साइकिल के अंदर बनता चला गया, इसी वजह से आज की डेट में गिरावट है। और इवन अगर आप देखोगे तो पी रेशियो कहां पर है, 20.18 पर है। 20.18 फ्राइडे को जब क्लोजिंग हुई थी नंबर से पहले 22 पर पी रेशियो था।
इंडस्ट्री पी आपका 18.08 चल रहा है, वो इसीलिए क्योंकि पूरे एंटायर बैंकिंग सेक्टर में बहुत सारे जो हाई वेटेज स्टॉक्स थे वो गिर गए हैं, काफ़ी ज़्यादा लूज कर गए हैं अपना यहाँ पर जो है वैल्यूएशंस, सो that यहाँ पर इसी वजह से इंडस्ट्री पी कभी 22 के आसपास था, राइट। आपको अगर याद होगा, कंटिन्यू हम बात करते रहे, 50 से रिकमेंड किया है लगातार, मैं आपको एक एक चीज़ बताता रहा हूँ और परफेक्टली वो सब कुछ सही निकला है, ठीक है ना। तो अभी 18.18 पर इंडस्ट्री पी है, जिस तरीके से नंबर आए ना उसने पी रेशियो 22 से लाकर यहाँ पर 20.18 पर, 20.18 पर इस वक्त है। जब आपका स्टॉक का भाव गिरा है तब जाकर है, आप समझिएगा। तो यहाँ पर जो नंबर्स आए ना उन्होंने पी रेशियो पर कोई बड़ा इंपैक्ट नहीं डाला है। पी रेशियो पर जो इंपैक्ट आया है वो सिर्फ और सिर्फ स्टॉक की गिरावट का आया है। दैट्स वाई यहाँ पर ना इसी वजह से आज गिरावट आई है, क्योंकि कुछ बदलाव नहीं आए हैं इस क्वार्टर के बाद। ये एक सबसे बड़ी समस्या है। अगर मैं यहाँ पर ये भी देखता हूँ कि अगर आपके जो पीयर कंपैरिजन है आपसे भी बेहतर, जैसे इंडसइंड बैंक आप ले लीजिए, तो वो उसकी वैल्यूएशन आपसे काफी ज्यादा लो है, वो काफी ज्यादा लो वैल्यूएशन पर काम कर रहा है, समझ रहे हैं ना। आप जितना महंगे हैं ना उतना इंडसइंड बैंक महंगा नहीं है, ठीक है। आप जितने महंगे हो बंधन बैंक महंगा नहीं है, लेकिन बंधन बैंक के अंदर जो दिक्कतें हैं वो IDFC first bank में नहीं है। तो हर एक बैंकिंग का एक अलग हिसाब है, ये तो यहाँ पर है। फिलहाल जो है वो यहाँ पर ये दिखता है कि हाँ अभी भी थोड़ी सी वैल्यूएशन इंचअप है, पॉसिबल है। अगर मैं ये देखूंगा ना कि इंडस्ट्री पी के आसपास अगर इसका पी रेशियो आ जाए, मैं तो 18 का मान के चल रहा था, इस वक्त तो वो पी रेशियो आई ही नहीं, ठीक है ना, क्योंकि हमारा अर्निंग पर शेयर इतना इंक्रीज नहीं किया है। तो वो यहाँ पर समझने वाली बात थी। और यहाँ पर अगर मैं मानता हूँ कि 18 के पी पर भी अगर आपका स्टॉक काम कर रहा है ना, पता है आपको कितनी गिरावट आएगी, ऑलमोस्ट 8 रुपए की गिरावट आ जाएगी इस स्टॉक के अंदर। इसी वजह से मैं आपसे कह रहा हूं कि एक रेंज यहाँ पर डेवलप होगी 75 से यहाँ पर 90 का, इससे ज़्यादा उम्मीद मत करिएगा। 93 एक हर्डल है बहुत ज़्यादा, वो क्रॉस होगा तब जाकर यहाँ पर एक नई तेजी बनेगी स्टॉक के अंदर, वो कहीं ना कहीं आपका दमखम लगाएगी 100 तक ले जाने में, तब जाकर होगा। अभी हर्डल बहुत सारे हैं। और इन Q2 के अंदर दिक्कत क्या है, देखिए सबसे बड़ी दिक्कत जो है वो आपका आई है नेट इंटरेस्ट मार्जिन से। क्या आई है जरा ये देखिएगा कि नेट इंटरेस्ट मार्जिन जो है ना वो आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो अच्छे लग रहे हैं। ये पिछले साल इसी क्वार्टर में 5.83% नेट इंटरेस्ट मार्जिन था, जो कि इस वक्त यहाँ पर 6.32% आया। बट क्या हुआ है यहाँ पर कि आपका क्वार्टर दर क्वार्टर जो आपका अभी Q1 आया था उसमें 6.33% का नेट इंटरेस्ट मार्जिन था, जो कि घटकर इस वक्त आया है 6.32 Q2 के अंदर। तो नेट इंटरेस्ट मार्जिन घटे हैं और नेट इंटरेस्ट मार्जिन की वजह से ही IDFC first bank है इतना net interest margin Federal Bank को नहीं मिल रहा है, बहुत सारे बैंक्स हैं जिनको नहीं मिल रहा है, इवन शायद मेरे ख्याल से इंडसइंड बैंक को भी नहीं मिल रहा है। इसीलिए आप इतनी वैल्यूएशन एंजॉय कर रहे हैं। आप क्या समझ रहे हो आपकी वैल्यूएशन क्यों इंचअप हो गई अचानक से? तो वो यही रीजन है क्योंकि आप बाकियों से बेहतर है, लेकिन इस क्वार्टर में यहां पर हम बेहतर नहीं कर पाए, इसी वजह से एक करेक्शन हमें देखने को मिला है। दैट्स वाई यहाँ पर करेक्ट यहाँ पर जो है स्टॉक होता हुआ नजर आया। और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर नेट प्रॉफिट देखिए, यहाँ पर कंसोलिडेटेड प्रॉफिट कुछ बहुत ज्यादा बढ़ता हुआ नजर नहीं आया। आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस पर अच्छा लगेगा, लेकिन क्वार्टर दर क्वार्टर ना स्लो हो गया है। 731.51 करोड़ के आगे 746.85 करोड़, तो कुछ इंचअप हुआ ही नहीं है, इंचअप हुआ ही नहीं है भाई साहब। तो इसी वजह से ना ये दूसरा रीजन है कि आपका स्टॉक क्यों गिरा है। बहुत सारे लोग समझ नहीं पाए होंगे, ये रहा वो रीजन। और अर्निंग पर शेयर आपका कितना बढ़ा है, 1.10 से इंक्रीज होकर 1.11, तो कुछ नहीं इंक्रीज हुआ है। क्या कंफर्टेबल जोन में आए होंगे, कुछ भी नहीं आ पाए, तो वो एक गिरावट लेकर आया है। ये आपका दूसरा रीजन रहा। लेकिन क्या ये कि बहुत बड़ी दिक्कत है? नहीं है, बहुत बड़ी दिक्कत नहीं है। आपका एक्सिस बैंक 27 के पी रेशियो पर काम कर रहा था, ऑलमोस्ट यहाँ पर जो है IDFC first bank 24 के आसपास के पी रेशियो पर काम कर रहा था। घट घट कर 4 पॉइंट घट गए हैं पी रेशियो के, 20 पर आ गए। अभी भी एक्सिस बैंक अगर आप देखें तो इंडस्ट्री पीयर से काफी ऊपर वर्क कर रहा है, 23 के आसपास वर्क कर रहा है। बहुत सारे बैंकिंग स्टॉक्स जो है वो ऊपर ही वर्क कर रहे हैं। तो मार्केट के ऊपर है कि मार्केट इसको किस तरफ ले जाना चाहता है, ये इंपॉर्टेंट है। और इसीलिए एक रेंज यहाँ पर मुझे लग रही है बस 75 से 90, और सही जगह आप क्या होगी खरीदने के लिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल तो अभी ब्रीच कर चुका है 84.55, और उसके नीचे ही क्लोजिंग हुई है ऑलमोस्ट। हम निचले लेवल से रिकवर जरूर हुए हैं मेरे हिसाब से। फिलहाल तो 80 रुपीज बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है, क्योंकि नंबर्स एक्सपेक्ट कर रहे थे अच्छे आएंगे और अच्छी बाइंग हमें देखने को मिल रही थी, और हम इंपॉर्टेंट लेवल के ऊपर थे फ्राइडे तक। आज हम इंपॉर्टेंट लेवल के नीचे। ये आज के दिन का सिनेरियो है। बहुत लोग कह रहे होंगे कि इंपॉर्टेंट लेवल तो कुछ और थे, आज तो यहाँ पर सब कुछ कैसे यहाँ पर चेंज हो गया, तो वो ऐसे चेंज हो गया। फिलहाल जो है आप एक काम करिए, किसी को अगर खरीदारी करनी है या फिर एवरेज करने का सोच रहा है, आप एसआईपी करिए इस स्टॉक में। देखिए ये दिक्कत है ना, अभी जो डेवलप हुई है, मार्जिनल जो प्रॉब्लम हुई है, ये शॉर्ट टर्म वाली है। थोड़ा सा मार्केट का भी एक इम्पैक्ट पड़ा है बैंकिंग सेक्टर के ऊपर। बैंकिंग सेक्टर जैसे ही उभरेगा वो इंडस्ट्री भी इंक्रीज होगा, सिंपल सी बात है। आप फिर से कंफर्टेबल जोन में आ जाओगे, ठीक है ना। तो वो एक आप समझने वाली बात करिए। यहाँ पर ये शॉर्ट टर्म वाला है, हो सकता है ये 2 दिन में ही सही हो जाए सब कुछ, हो सकता है 2 हफ्ते लगे हैं इंडस्ट्री पी को उभरने में। जैसे ही बैंकिंग स्टॉक चलेंगे उसमें आप भी यहाँ पर जो है एक अच्छी वैल्यूएशन यहाँ पर जो है ना आपका कंफर्ट टेबल जो जोन हम बात कर रहे हैं वो आ जाएगा, डेफिनेटली आ जाएगा, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। फिलहाल जो है वो आपके सामने ये दिख रहा है, लेकिन आने वाले टाइम हफ्ते दो हफ्ते लगेंगे या महीना लगेगा, वो सीधी सी बात है, वो अभी यहाँ पर होगा, तब तक आ जाएगा क्यू थ्री। तो वही मैं आपसे कह रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको एस I P करिए, किसी को एक्चुअल में आप ये नहीं समझ सकते हैं कि क्या ये अस्सी तोड़े आया, अगर तोड़ेगा तो आपके लिए और भी अच्छा है आगे के लिए, क्योंकि ये महीने डेढ़ महीने की दिक्कत है, दो महीने की दिक्कत है, उसके बाद तो सब तो यहाँ पर जो है ना सब बढ़िया है कि क्यू क्यू टू क्यू ऐसा आया, क्यू थ्री यहाँ पर जो है बेटर यहाँ पर कर सकता है, क्यू फोर यहाँ पर बेटर करेगा। तो उसके लिए ना इन्वेस्टर बनने के लिए आप एस I P देखिए, छोटा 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 करके निवेश करिए, सिंपल है, क्योंकि इस वक्त ये क्वार्टरली नंबर अच्छे नहीं आए जो एक्सपेक्ट कर रहे थे, सिंपल सी बात है। मैं जो एक्सपेक्ट कर रहा था वो तो मुझे नहीं मिला, ठीक है, और अच्छे खासे तरीके से यहाँ पर प्रिडिक्ट किया है I D F C first bank, तो मुझे पता है कि क्या यहाँ पर जो है ना ठीक है, क्या ठीक, क्या ये सौ रुपये क्रॉस कर जाएगा, उसके लिए बहुत कुछ चाहिए, तो वो इस वक्त तो नहीं देखने को मिल रहा है। कर जाए मार्केट एक अलग बात है, लेकिन वो इतना महंगा हो जाए कि रिटेल इन्वेस्टर खुद ही यहाँ पर कहेंगे कि यार ये तो बहुत महंगा हो गया, तो वो सिंपल सी बात है, ठीक है ना। सो उम्मीद है आप इस बात को समझेंगे। एस I P करिए अगर किसी को करना है, फिलहाल तो जो है कुछ दिख नहीं रहा है I D F C first bank के अंदर, फिलहाल इन क्वार्टरली नंबर से कुछ जज, एक जज नहीं कर पा रहे हैं हम। फिलहाल इन I D F C first bank के क्यू टू नंबर से कुछ कंफर्टेबल समझ में नहीं आ रहा है, कुछ कंफर्ट आया हो ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है। सो उम्मीद है आप इस बात को समझेंगे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिएगा, और अब दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।